आगे पुलिस वाले सिंह से पूछते हैं कि जब मिनिस्टर और सोन का खून हुआ था तब आप कहाँ पर थे, क्योंकि पुलिस वाले का सारा शक सिंह पर जा रहा होता है। पर सिंह अपनी बातों से पुलिस वाले को इस तरह मैनिपुलेट करता है कि पुलिस वालों के पास भी सिंह के खिलाफ कोई सबूत नहीं होता। और सिंह ये भी कहते हैं इन सब में सिया का भी हाथ हो सकता है, क्योंकि सिया भी उन लोगों के साथ काम करना चाहता था, लेकिन मैं उन लोगों के साथ काम करना नहीं चाहता था क्योंकि सिया बहुत ही गलत काम करता था और मैं उसके गलत काम में उसका साथ नहीं दे सकता, इसलिए आप सिया से भी इस बारे में पूछिए। दूसरी तरफ रिंग पूरा घर छान मारती है पर उसे कहीं भी अपना फोन नहीं मिलता क्योंकि सिंह ने उसके फोन को छुपा दिया होता है। कहती है आखिरकार तुम क्या ढूंढ रही हो, तो रिंग उसे बताती है कि वो अपना फोन ढूंढ रही है। तो तिब्दा कहती है अगर तुम्हें किसी को कॉल करना है तो तुम मेरे फोन से कर लो। तो रिंग कहती है मुझे अपना फोन चाहिए क्योंकि उसमें मेरे दोस्तों का नंबर है जिसे मैं कॉल करना चाहती हूँ, पर पता नहीं सिंह ने मेरे फोन को कहाँ पर छुपा कर रख दिया है। तो तृप्ता कहती है मुझे पता है सिंह ने तुम्हारे फोन को कहाँ पर छुपाया होगा, और तृप्ता रिंग को उसका फोन ढूंढ कर देती है। आगे रिंग पूरी तरह परेशान रहती है क्योंकि हर तरफ सब उस पर नजर बनाए हुए रखे हुए होते हैं और उसे घर से बाहर भी निकलने नहीं देते। लेकिन तभी रिंग के दिमाग में एक आइडिया आता है और वो तृप्ता को सहारा बनाकर उस घर से बाहर निकल जाती है। आगे सिंह जब घर आता है और उसे पता चलता है कि रिंग तृप्ता के साथ बाहर खाने पर गई है तो सिंह को बहुत ही गुस्सा आता है और वो बार बार तृप्ता को कॉल करता है, पर तृप्ता उसका कॉल नहीं उठाती क्योंकि रिंग उसे कॉल उठाने से मना करती है। आगे वो दोनों साथ में लंच करते हैं। आगे रिंग तृप्ता को बताती है कि मेरा भी एक छोटा सा बिजनेस है जहाँ पर मैं लोगों की हेल्प करती हूँ और उनकी लव लाइफ की प्रॉब्लम को सॉल्व करती हूँ। तो तृप्ता ये सब देखकर तो पूरी तरह शॉक्ड हो जाती है कि तभी रिंग को उसके क्लाइंट का एक मैसेज आता है और उस मैसेज में ये होता है कि उसके पापा जबरदस्ती उसकी शादी किसी और से करवाना चाहते हैं, पर वो ये शादी नहीं करना चाहती, इसलिए वो रिंग को हायर करती है अपनी ब्लाइंड डेट को बर्बाद करने के लिए। आगे तृप्ता रिंग को बस स्टैंड तक लिफ्ट देती है तो रिंग कहती है thank you so much मेरी इतनी हेल्प करने के लिए, लेकिन मुझे माफ कर दो, अगर सिंह को इस बारे में पता चलेगा तो वो तुम पर बहुत ही गुस्सा करेगा। तो तृप्ता कहती है तुम उसकी टेंशन मत लो, मैं सिंह को संभाल लूंगी, और तृप्ता वहां से चली जाती है। आगे तृप्ता घर आती है तो सिंह कहता है रिंग कहाँ पर है, तो तृप्ता कहती है मुझे नहीं पता, उसे कोई काम आ गया था इसलिए वो कहीं चली गई। तो सिंह को रिंग की फिक्र होने लगती है तो वो अपने बंदे को कहता है कि वो रिंग के लोकेशन का पता लगाए कि आखिरकार वो कहाँ पर है। आगे रिंग गिफ्ट के पास जाती है और कहती है मैं आ गई तुम्हारी ब्लाइंड डेट को बर्बाद करने के लिए, लेकिन तुम्हें भी मेरी एक बात माननी होगी, तुम्हें उस बंदे के सामने ऐसी एक्टिंग करनी होगी कि जैसे हम दोनों रिलेशनशिप में हैं। एक बार उस बंदे को जैसे ही पता चल जाएगा कि हम दोनों रिलेशनशिप में हैं, वो तुम्हारा पीछा छोड़ देगा। तो गिफ्ट ये बात सुनकर खुश हो जाती है। आगे वो लोग झाओ के पास जाते हैं क्योंकि झाओ के साथ ही गिफ्ट का ब्लाइंड डेट फिक्स हुआ होता है। तो यहाँ पर ये दोनों पूरी कोशिश करते हैं कि झाओ को यकीन हो जाए कि ये दोनों रिलेशनशिप में हैं और ये दोनों ऐसी ऐसी हरकतें करते हैं जिससे झाओ देखकर तो पूरी तरह पागल हो जाता है। आगे झाओ उन दोनों को ड्रिंक भी ऑफर करता है, पर रिंग पीने से मना कर देती है क्योंकि उसे लगता है कि ड्रिंक में शायद कुछ मिला हुआ है। तो रिंग कहती है, हम लोगों के लिए सिर्फ पानी ला दो, हम लोग वही पियेंगे। आगे उन लोगों के लिए पानी लाया जाता है तो रिंग पूरी जांच पड़ताल के साथ गिफ्ट को वो पानी पीने देती है और झाओ ये सब नोटिस कर रहा होता है। दूसरी तरफ सिंह पूरी कोशिश करता है रिंग के लोकेशन का पता लगाने की, पर उसे कुछ भी पता नहीं चलता, जिस वजह से वो पूरी तरह परेशान हो जाता है। और वो तृप्ता से पूछता है कि रिंग ने जाने से पहले तुम्हें कुछ बताया था कि वो कहाँ जा रही है। तो तृप्ता बताती है कि रिंग एक लड़की की हेल्प करने के लिए गई है, उसने मुझे वीडियो भी दिखाई थी। तो वो लोग उस वीडियो को चेक करते हैं क्योंकि उन लोगों के पास रिंग के सारे अकाउंट का एक्सेस होता है ताकि वो लोग रिंग पर नजर रख सके। तो उन लोगों को पता चल जाता है कि रिंग आखिरकार कहाँ पर है और वो लोग रिंग को ढूंढने के लिए जाने लगते हैं। पर तृप्ता सिंह को रोकती है और कहती है, रिंग अगर तुमसे दूर जाना चाहती है तो फिर तुम उसके पास क्यों जा रहे हो? वो तुमसे दूरी बनाकर रख रही है पर तुम उसे छोड़ ही नहीं रहे। मुझे पता है तुम इस शादी को दादाजी की वजह से निभा रहे हो, लेकिन ये शादी तो नकली है ना, फिर तुम उसकी इतनी फिक्र क्यों कर रहे हो? छह साल पहले वो तुम्हें छोड़कर चली गई थी और इन छह सालों में मैं तुम्हारे साथ रही, तुम्हारा ख्याल रखा, क्या तुम भूल गए? तो सिंह कहता है, मैंने कभी भी रिंग का साथ नहीं छोड़ा। छह साल पहले वो मुझे छोड़कर चली गई थी, लेकिन मैंने उसका साथ नहीं छोड़ा क्योंकि मुझे उसके हर पल की खबर थी। तो तृप्ता कहती है, आखिरकार तुम ऐसा क्यों कर रहे हो? तुम तो मुझसे प्यार करते हो ना, फिर तुम उसकी इतनी फिक्र क्यों कर रहे हो? तो सिंह कहता है, क्योंकि मैं रिंग से प्यार करता हूँ और ये बात मैंने तुम्हें छह साल पहले भी बताई थी कि अब मैं तुमसे प्यार नहीं करता और हम दोनों के बीच ऐसा वैसा कुछ भी नहीं हो सकता, और तुमने इस बात पर एग्री भी किया था, जिस वजह से हम दोनों छह साल से दोस्त थे। तो तृप्ता कहती है, हाँ मैं जानती हूँ, लेकिन मैं अपनी फीलिंग्स का क्या करूँ? मैं तुमसे प्यार करती हूँ, मैं तुमसे दूर नहीं रह सकती सिंह। तुम तो मुझसे प्यार करते थे ना, फिर तुम मुझे इतनी आसानी से कैसे भूल सकते हो? प्लीज़ मत जाओ। पर सिंह तृप्ता की एक बात भी नहीं सुनता और वो कहता है, तुम सिर्फ मेरी एक अच्छी दोस्त हो और मैं जिस लड़की से प्यार करता हूँ वो लड़की रिंग है। और सिंह ये कहकर वहाँ से चला जाता है और बेचारी तृप्ता फूट फूट कर रोती है। दूसरी तरफ गिफ्ट को अजीब तरह का नस दूसरी तरफ गिफ्ट को अजीब तरह का नशा हो जाता है और उसे पता भी नहीं चलता। तो रिंग समझ जाती है कि उस ड्रिंक में कुछ ना कुछ जरूर मिला हुआ था। तो रिंग गिफ्ट को लेकर वहां से चली जाती है, लेकिन रास्ते में उसे भी चक्कर आने लगते हैं, जिस वजह से वो भी कमजोर पड़ जाती है कि तभी वहां पर झाओ आता है और कहता है, फाइनली मैंने तुम्हें ढूंढ लिया, और झाओ रिंग को किडनैप करके वहां से लेकर चला जाता है। आगे सब आगे सिंह जब रिंग को ढूंढने के लिए वहां पर आता है तो उसे वहां पर रिंग नहीं मिलती बल्कि गिफ्ट मिलती है। तो पॉल जैसे ही गिफ्ट को देखता है तो वो सिंह को बताता है कि ये तो सिया की बेटी है और रिंग इसी लड़की के और रिंग इसी लड़की की हेल्प करने के लिए आई थी, इसका मतलब सिया ने ही रिंग को किडनैप किया होगा। तो सिंह जैसे ये सुनता है वो तो पूरी तरह गुस्से में आ जाता है क्योंकि सिया उसका जानी दुश्मन होता है। एक्चुअली इन क्योंकि सिया उसका जानी दुश्मन होता है। एक्चुअली इन दोनों की स्टोरी ये होती है कि सिया और सिंह एक दूसरे के साथ काम किया करते थे, लेकिन जब सिंह को पता चला कि सिया काम के आड़ में इलीगल काम कर रहा है और लोगों को धोखा दे रहा है, तो सिंह ने सिया से अपने सारे रिश्ते नाते तोड़ लिए थे और उससे अपना बिजनेस भी अलग कर लिया था। तो सिंह को लगता है कि शायद सिया इसी बात का बदला लेने के लिए रिंग को किडनैप किया होगा। तो सिंह भी अपनी वाइफ को वापस लाने के लिए सीधा सिया को कॉल करता है और उसे धमकी देता है कि अगर उसने उसकी वाइफ को नहीं छोड़ा तो वो उसकी प्यारी बेटी को जान से मार डालेगा। तो सिया ये सब देखकर तो पूरी तरह शॉक्ड हो जाता है। दूसरी तरफ झाओ रिंग को अपने साथ लेकर जा रहा होता है कि तभी रिंग को होश आ जाता है और रिंग अपने आप को वहाँ पर बचाने की बहुत कोशिश करती है, पर वो झाओ से नहीं जीत पाती और इसी खींचातानी में रिंग झाओ का हाथ पकड़ लेती है, जिस वजह से उसे झाओ का फ्यूचर दिखाई देता है कि कुछ देर बाद इस गाड़ी का एक्सीडेंट होगा और उसमें झाओ की मौत हो जाएगी। तो रिंग ड्राइवर को चिल्ला चिल्ला कर कहती है कि गाड़ी रोको, गाड़ी रोको। तो झाओ भी रिंग के कहने पर गाड़ी रुकवा देता है और इस चक्कर में इन लोगों का एक्सीडेंट होते होते बच जाता है। तो झाओ ये सब देखकर पूरी तरह शॉक्ड हो जाता है और कहता है सब जो तुम्हारे बारे में कह रहे थे कि तुम किसी का भी फ्यूचर देख सकती हो और उसे बचा भी सकती हो, मतलब ये सब सच था। दूसरी तरफ सिंह सिया से बहुत ही पूछताछ करने की कोशिश करता है, पर सिया उसे कुछ भी नहीं बताता क्योंकि उसे उसकी वाइफ के बारे में कुछ पता ही नहीं होता। तो वो लोग गिफ्ट का फोन चेक करते हैं तो उनमें से उन्हें एक नंबर मिलता है। तो सिंह अपने बंदे को कहता है इस नंबर को ट्रेस करो, हमें इसी नंबर से रिंग का लोकेशन मिल सकता है। दूसरी तरफ झाओ रिंग को अपने बंदूक से खूब डराने की कोशिश करता है और उसे मारने की भी धमकी देता है, पर रिंग पर उसके किसी बातों का कोई असर नहीं होता और वो कहती है आखिरकार सिंह ने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है जो तुम ये सब कर रहे हो। तो झाओ जैसे ही सिंह का नाम सुनता है उसका तो खून ही खौल उठता है और वो रिंग को कहता है क्या तुम्हें मरने से डर नहीं लगता। तो रिंग कहती है आज ना कल सबकी मौत आनी ही है, अगर आज मेरी मौत लिखी हुई है तो वो होकर ही रहेगी, तो उससे डरना क्या। तो झाओ रिंग की ऐसी बातें सुनकर तो पूरी तरह इम्प्रेस हो जाता है और उसे कहता है और वो रिंग को कहता है मैं तुम्हें सच में पसंद करने लगा हूँ, क्यों ना तुम सिंह का साथ छोड़कर मेरे पास आ जाओ। सिंह तुम्हें जितना देता है मैं उसका तीन गुना तुम्हें दूंगा। उस बुढ़े ने तुम्हारी शादी जबरदस्ती सिंह से करवा दी ताकि तुम सिंह की रक्षा कर सको, लेकिन मैं तुम्हारे सामने कोई भी शर्त नहीं रखूंगा, बस तुम मेरे साथ अब्रोड चलो और वहां जाकर सिर्फ मेरी रक्षा करना और उसके बाद तुम्हें अपनी लाइफ में जो करना है तुम वो कर सकती हो, मैं तुम पर कोई भी पाबंदी नहीं लगाऊंगा। और यहाँ पर झाओ रिंग को खरीदने की कोशिश करता है। तो रिंग ये सब सुनकर पूरी तरह शॉक्ड हो जाती है क्योंकि झाओ को सिंह की फैमिली के बारे में बहुत कुछ पता होता है। तो रिंग कहती है तुम इतना सिंह के बारे में कैसे जानते हो। तो झाओ कहता है मैं उसके बारे में सब कुछ जानता हूँ। और ये दोनों आपस में बातें कर ही रहे होते हैं कि तभी झाओ का असिस्टेंट आकर झाओ को बताता है कि सिंह यहाँ पर आ गया है। तो रिंग जैसे ये सुनती है वो वहाँ से भाग जाती है। आगे इन दोनों में जमकर गोलीबारी होती है, दोनों एक दूसरे को मारने के लिए उतारू रहते हैं और रिंग इसी मौके का फायदा उठाकर सिंह के पास चली जाती है। तो सिंह रिंग को सुरक्षित कर राहत महसूस करता है। आगे सब मिलकर एक दूसरे पर गोलीबारी करते हैं और झाओ इसी मौके का फायदा उठाकर उन लोगों को चकमा देकर वहां से भाग जाता है। आगे वो दोनों घर पहुंचते हैं तो सिंह और रिंग एक दूसरे से माफी मांगते हैं। तो सिंह इस बात के लिए माफी मांगता है कि उसे रिंग पर इतनी पाबंदी नहीं लगानी चाहिए और रिंग इस बात के लिए माफी मांग कि उसे उसकी बात सुननी चाहिए थी कि बाहर खतरा है। और ये दोनों माफी मांग ही रहे होते हैं कि इन दोनों के बीच फिर से लड़ाई स्टार्ट हो जाती है। तो पॉल इन दोनों की लड़ाई को शांत करने के लिए बीच में घुस जाता है और उन लोगों को झाओ के बारे में बताता है कि झाओ मलेशिया से आया है और मलेशिया में उसका कसिनो का बिजनेस है। तो रिंग कहती है, झाओ की बातों को सुनकर लग रहा है कि वो तुम्हारा बहुत ही पुराना दुश्मन है, वो तुम्हारी फैमिली के बारे में हर बात जानता है और उसे तो मेरे सुपर पावर के बारे में भी पता था। उसने तो मुझे ढेर सारे ऑफर भी दिए थे अपने साथ जाने के लिए और उसने मुझे इतने इतने और उसने मुझे इतने इतने अच्छे ऑफर दिए थे कि मैं उसे एक्सेप्ट भी करने वाली थी, लेकिन अहम टाइम पर तुम टपक पड़े, जिस वजह से मेरे हाथ से इतना बड़ा ऑफर चला गया। तो सिंह को ये बात सुनकर बहुत ही गुस्सा आता है और रिंग सिंह को चिढ़ाकर वहां से चली जाती है। आगे सिंह पोल को कहता है, रिंग के पैरों में चोट लगी है, जाकर उसके पैरों में पट्टी कर दो। तो पोल कहता है, सर आप चले जाइए ना, मैडम के पैरों में पट्टी करने के लिए मुझे अच्छा नहीं लगता, पता नहीं मैडम को कहाँ कहाँ चोट लगी होगी, मैं थोड़ी ना उन जगहों पर उन्हें मलहम लगा पाऊंगा। तो सिंह कहता है, अगर मैं गया तो वो गुस्से से फायर हो जाएगी, इसलिए तुम्हें ही ये काम करना होगा। और सिंह उसे डांट फटकार कर वहां से भगा देता है। आगे पॉल रिंग की मरहम पट्टी करता है और वो दोनों बहुत ही हंस हंस कर एक दूसरे से बातें भी कर रहे होते हैं। तो सिंह को ये सब देखकर बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता और वो पॉल को डांट फटकार कर वहां से भगा देता है और खुद अपनी वाइफ की मरहम पट्टी करने लगता है। और सिंह रिंग की बहुत ही केयर करता है। तो रिंग कहती है, तुम मुझसे बहुत ही नफरत करते होगे ना, क्योंकि मेरी वजह से तुम्हारी लाइफ में क्या कुछ नहीं हो गया। तो सिंह कहता है, तुम भी तो मुझसे बहुत ही नफरत करती होगी ना, मेरी वजह से ही तुम्हारे बॉयफ्रेंड की मौत हो गई, तुम तो मुझसे बहुत नफरत भी करती होगी और तुम तो मेरी शक्ल भी देखना नहीं चाहती होगी, लेकिन मजबूरन तुम्हें मेरी शक्ल देखनी पड़ रही है और मेरी रक्षा भी करनी पड़ रही है। और यहाँ पर दोनों अपनी पास्ट की बातों को याद करके इमोशनल हो जाते हैं। अगले सुबह झाओ सिया के घर जाता है और सिया को सिंह के खिलाफ भड़काने की कोशिश करता है कि सिंह ने जानबूझकर अपनी वाइफ को किडनैप करने का नाटक किया ताकि वो तुम्हें और तुम्हारी बेटी को टॉर्चर कर सके। और झाओ और झाओ जानबूझकर सिया को सिंह के खिलाफ और भड़काता है, जिस वजह से सिया का गुस्सा सातवें आसमान पर पहुंच जाता है। आगे सिंह आगे सिंह रिंग को कहता है, मैं तुम्हारी जान को और खतरे में नहीं डाल सकता, इसलिए आज मुझे वो करना होगा जिससे तुम्हें बहुत बुरा लगेगा, लेकिन उसके लिए मैं तुमसे पहले ही माफी मांग रहा हूँ। तो रिंग कहती है, तुम्हारे कहने का क्या मतलब है? तो सिंह कहता है, अगर आज मैंने तुम्हारे साथ वो नहीं किया और तुम्हारी शक्तियों को खत्म नहीं किया तो झाओ कभी भी तुम्हारा पीछा नहीं छोड़ेगा और इसी तरह तुम्हारी जान पर खतरा बना रहेगा, इसलिए आज मुझे ये करना ही होगा। और सिंह जबरदस्ती सिंह को रूम में लेकर जाता है और उसके साथ जबरदस्ती करने लगता है। और सिंह कहता है, जैसे ही हम दोनों के बीच संबंध बन जाएगा वैसे ही तुम्हारी सारी शक्तियां खत्म हो जाएगी, और वैसे भी दादाजी ने तुम्हें मेरी जिम्मेदारी सौंपी थी और मुझे तुम्हारी, इसलिए मुझे तुम्हारी रक्षा करनी होगी।
इसलिए मुझे ये सब करने दो। और वैसे भी हम दोनों शादीशुदा हैं, अगर मैंने तुम्हारे साथ ये सब कर भी लिया तो भी तुम्हारे इज्जत पर आंच नहीं आएगी। जैसे ही तुम प्रेग्नेंट हो जाओगी तो तुम्हारी सारी शक्तियां भी खत्म हो जाएगी और तुम्हारे ऊपर खतरा जो मंडरा रहा है वो भी खत्म हो जाएगा। और सिंह रिंग के साथ जबरदस्ती करने लगता है तो रिंग कहती है प्लीज सिंह रुक जाओ, मुझे पता है तुम्हें मेरी परवाह है, लेकिन मैं ये सब नहीं चाहती। और रिंग रोने लगती है और कहती है तुम्हें क्या लगता है कि मुझे अपनी शक्तियों को खोने का डर है इसलिए मैं तुम्हें ये सब करने के लिए रोक रही हूँ? बिल्कुल भी नहीं। तुम्हें क्या लगता है कि मैं ये सब नहीं चाहती? मैं भी चाहती हूँ कि मेरा भी एक परिवार हो जहाँ पर मैं खुशी के साथ रह सकूँ, मैं भी एक ऐसे इंसान से प्यार करूँ जो मुझसे प्यार करे। मैं उसके साथ अपनी लाइफ की नई शुरुआत करना चाहती हूँ, उसके साथ खुश रहना चाहती हूँ, उसके साथ बच्चे पैदा करना चाहती हूँ, लेकिन मैं इस तरह ये सब नहीं करना चाहती। प्लीज़ मेरी फीलिंग्स को समझो। और मैं दादाजी का प्रॉमिस नहीं तोड़ सकती, मैंने उनसे प्रॉमिस किया है कि मैं तुम्हारी रक्षा करूंगी तो मैं अपना वादा निभाऊंगी। तो सिंह भी रिंग के साथ कुछ भी नहीं कर पाता और दोनों ही अपने अपने डर की वजह से एक दूसरे से दूर हो जाते हैं। सिंह रिंग को कुछ होने देना नहीं चाहता क्योंकि वो उससे बहुत प्यार करता है, पर वो ये बात रिंग को बता नहीं सकता और रिंग अपने फर्ज के आगे किसी को भी आने देना नहीं चाहती क्योंकि सिंह के दादाजी ने उसके लिए बहुत कुछ किया होता है।